नमस्कार में हो दिवा बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है दो अगस्त दिन शुक्रवार खर्बरियों बन्दे से पहले एक नदर सुर्खियों पर मुख्यमंत्रियों दिन योजना दोजा चौबस पच्चिस के बारी अंतनते थी बिहार सरकार चीट फंड कंपनियों पर कसेगी सिकंजा बिहार पुलिस में सिपाहियों और सब इंस्पेक्टर के पदों पर होगी बंपर बहाली आज प्रदिस के इंजिलों में भारी बारिस को लेकर यलो अलर्ट हुआ जारी जानी अगर्स महीने में कब कब बंद रहेंगे बिहार के बैंट आज स्री लंका मार्टिव टीम के बीच होगा बंडे मैज का मुकाबला अब चरे बढ़ते हैं तके 25 बरी खबरों के उग्रिस्थार से हाउसिंग एंड अर्बन डेवलप्मेंट ने निकाली भरती बने के इंतमते थी एक 11 और अगस्थ है एच्छोक उमिद्वारिस के आधिकारिक website hudco.org.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं इस भरती के तहत जरूरी है कि आपने बी या बी टेक, एम टेक या MBA मैनेजमेंट आधिक या उमिद्वारों का चैन पद के मुताबिक होगा भरती से संबंदित सर्थिक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक website और अधिस सूचना को देख सकते हैं बिहार सरकार चीट फंड कंपनियों पर कसे की सिकंजा प्रदेश में कई बार आम लोगों से चीट फंड कंपनियां ठागी करके अपडेट सिती के साथ रिपोर्टि भेजने के निर्देशिय हैं इस रिपोर्टि में जानकारी दिने होंगे कि कि इसमें अभ्योग्त कितने हैं कितने होगों के की गिरफ्तारी हुई है और कितने फरार है कि आपको बता दे कि प्रदेश के सभी जिलों में करीब 175 चीट फंड कम्पनी के खिलाफ मामली दर्ज हैं और इसे इसमें 50 करोर रुपे से भी आधिक पैसे लोगों के फसे हुए हैं मुख्य मंत्री उद्यमी योजना 24-25 की बरी अंत्मति थी 31 जुलाई थी लेकिन इसे बरहा कर 16 अगस्त कर दिया गया है आपको बता दे कि सरवर्ड सुलू होने की कारण आविदकों को कई परिशानी का सामना करना पर रहा था जिस वज़त से आविदन की अंत्मतिती बरहाने का फैस्टा लिया गया इस योजना के तहत युवाओं को उद्योग के लिए 10 लाग रुपे तक दिये जाते हैं यदि आप भी इस योजना के तहत आविदन करना चाहते हैं तो आप उद्यमी.bihar.gov.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं इस योजना के लिए इस बार करीब 9200 लाबकों का चैन किया जाना है पंचायत अस्तर पर बिहार सरकार की योजनाएं पहुचाने के लिए होगा प्रचार प्रसार सभी जिलों में पंचायत अस्तर तक योजनाओं का अधिक से अधिक प्रचार प्रसार हो और अंतिम पाइदान की वैक्ति तक इन योजनाओं का लाप मिल सके इसके लिए बिहार सरकार कोशुश कर रही है इस संबंध में IPRD के जरिये सूचना एवं जनसंपर्क विभा की तरब से प्रेस विग्यपती भी जारी किये गये है जहां कहा गया है कि पंचायत अस्तर तक पदाधिकारी सरकारी की सभी कल्यानकारी योजनाओं के होर्डिंग्स के जरिये प्रचार प्रसार करें ताकि आम लोग भी इन योजनाओं के बारे में जान सकें दसवी बारवी डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड हस्ताक्षर के लिए अप्लोड करने की बरियांतम ते थी विहार बोर्ड इंटर और मैट्रिक वार्षिक परेक्षा दोजार पच्चस के लिए डमी रजिस्टेशन कार्ड हस्ताक्षर के साथ अप्लोड करने के इंतिम तिथी को बरहा कर 14 अगस्त कर दिया गया है सेक्शन संस्थान के प्रधान 14 अगस्त तक निवारे रूप से पोटर पर परिक्षार्थियों का हस्ताक्षर युक्त डमी रजिस्टेशन कार्ड को अप्लोड करेंगे जिन परिक्षार्थियों का डमी रजिस्टेशन कार्ड आखरीतिती तक अप्लोड नहीं होगा तो उन्हें 2025 की दसमी की परिक्षा के लिए फिर्म भर्ने के एनुमती नहीं मिलेगी बार्विंग की टमी आदमिट कार्ड में तुरूटी के सुधार के लिए senior secondary.biharboardonline.com पर और दसमी के डमी जल्दे सिपाहियों और सब इंस्पेक्टरों के पदों पर बहाली होगी। इसकी जानकारी कार्मिक विभा के डी आइजी द्वारा दे गई है। डी आइजी रंजित मिस्रा ने बताया है कि 20,000 से अधिक सिपाहियों की नियुक्ति का प्रस्ताव है। वही 2007 इंस्पेक्टरों की नियुक्ति की जाएगी। आगे उन्होंने कहा कि इन भरतियों के लिए प्रक्रिया शुरू कर दे गई है। इसी वर्स इन नियुक्तियों को करने का लक्षन निर्धारित क्या गया है। आती बिहार के विकास को एक नया आयाम मिलेगा। मिली जानकारी के मुताबिक अडानी ग्रूप सिमेंट प्लांट नवादा और मुसफपरपुर जिले में एक एक सिमेंट इंडस्ट्री लगने वाली है। नवादा में 1400 करोर की लागत से और मुसफपरपुर में 900 करोर की लागत से इंडस्ट्री बैठाई जाएगी। उद्योग विभाग के एक अधिकारी ने जानकारी देते में बताया है कि बियारा ने अडानी ग्रूप ऑफ कंपनीज को इंडस्ट्री बैठाणी के लिए वार्सली गंज में चीनी मिल के नजदी एक करीब 72 एकर जमीन दी है। मगद विस्व विद्याले ने प्यजडी प्रविस परिक्षा के लिए जारी की आविदन केते थी। महीने में कितने दिन सरकारी और प्राइवेट बंद रहेंगे। में कब-कब छुटी रहने वाली है। हम आपको इसकी जानकारी देंगे ताकि आप बैंक से जुरे जरूरी काम अवकास की अवधिस से पहले ही निप्टा आ ले। दिहार में ये चुटी रविवार 4 अगस्त को 10 अगस्त को दूसरे सनिवार के कारण बैंक में चुटी रहने वाली है। 11 अगस्त को रविवार के चुटी, 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अफसर पर चुटी, 18 अगस्त को रविवार के चुटी, 26 अगस्त को जन्मास्टमी के चुटी और 31 अगस्त को 24 अनिवार के चुटी रहने वाली है। सक्षक अभ्यरतियों को आ रहे हैं फरजी कॉल के मामले में EOU ने जारी के अड्वाइजरी इन दिनों कई सक्षक अभ्यरतियों को साइवर ठगी के कॉल आ रहे हैं कि यदी फानल लिस्ट में आपको आपना नाम चाहिए तो पैसे देने होंगे लेकिन आएउग ने आ रहें, कॉल्स को लेकर सेक्षा का भेरतियों को अलर्ट किया है, इस मामले में अब EOU द्वारा भी खास एडवाइजरी जारी की गई है, इसके जरीए EOU ने कहा है कि किसी भी परिक्षार्थी को परिक्षा में फिल होने अत्वा अंक बरहाने का फोन आए, तो ऐसे फरजी कॉ अत्वा आपके सोसल मीडिया इमेल पर ऐसे मैसेज आए तो इस पर कभी भी ध्यान ना दे यदि कोई परिक्षा में पास करवाने अत्वा अंक वरहानी के लिए पैसे की मांग करता है तो भी उसे पैसे ना देंगी बिल्कुल भ्रहम फैला कर ठगी करने का तरीका है इससे कर सकते हैं प्रदेश सरकार खिलारियों को दे रही खेल चात्रवर्ती खिलारियों के सुवदा को ध्यान में रखते वे खेल चात्रवर्ती दी जा रही है इसका लाप पाने के लिए आप खिल चात्र विर्थी के पोटल पर जाकर आविधन कर सकते हैं इसकी आधिकारिक वेबसाइट scholarship.bihar.org है आविधन के अंतिम तिथी साथ अगस्त 24 से संबंदित अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं आई से अधिक संपती और दुसकर्म के मामले में I.S. संजीव हंस पर बरी कारवाई बिहार में I.S. अधिकारी संजीव हंस पर बरी कारवाई की गई है इन्हें बिजली विभा के अतरिक्त प्रभार से हटा दिया गया है दरसल इन पर अव्याद संपती अर्जित करने और दुसकर्म के मामले दर्ज थे जिसके बाद इरी द्वारा कारवाई की गई संजीव हंस के रिस्तेदार के घर छापे मारी के समय कई अहम दस्तावेज भी मिले थे जिसमें संजीव हंस को लेकर कई बरे खुलासे हुए इससे देखते वे इन पर प्रसास्ति कारवाई की गई है वजरपात से 5 लोगों की मौत पर सियम नितीस ने जताई सोक संवेदना बिहार की दो जलों में वजरपात से 5 लोगों की मौत पर मानने मुख्य io मंत्री नितिस को माने गहरी सउक संवेदना जताई है उन्होंने कहा है कि आपदा के इस घरी में वे प्रभावित परिवारों के साथ हैं इस दोरान उन्होंने मिरतकों के आस्रितों को 4-4 लाक रुपे अनुगरह अनुदान देने का नर्देश भी दिया है सेम नितिस ने अपील किया है कि सभी लोग खराब मौसम में पूरी से तरक्ता बढ़ते हैं खराब मौसम में घरों में रहें और सुरक्षित रहें साथ ही इस से बच्चाव के लिए आपदा प्रबंधर में भाग द्वारा जारी किये गए सुझावों का अनुपालन करें एगनु में अड्मिसन की बरहें अंतम तारीक एगनु की तरब से पटना में प्रेस कॉन्फरंस आयोजित हुआ इस दोरान विस्विद्याले की पहल गत्विधियों और उपलब्धियों के बारे में वरिये शेत्रिय निदेसक डॉक्टर अभिलास नायक ने जानकारी देते पे बताया कि जुलाई 24-7 के लिए प्रवेस और पंजिकरन 14 अगस्त तक होगा इस अस्तर में कुल 26-76 से ज़्यादा नय चात्रों ने नामंकन लिया है वहीं 31-133 चात्रों ने फिर से रेजिस्टेशन करवाया है उन्होंने बताये कि अब तक कुल 99-857 नामंकन हो चुके हैं उम्मीद है कि 1-2 दुनों में ये संख्या 1 लाख के पार चली जा मौनसून की बेरुखी से किसानों को हो सकता है 2,000 करोड तक का नुकसान मौनसून की बेरुखी के मार्ज सबसे ज़्यादा किसानों पर पढ़ रहे हैं सही समय पर परियाप्त वर्सा नहीं होने के कारण बिहार में केवल अभी तक महज 55 प्रदेसर धान की रोपनी हो सकी है क्रिसी विसे सग्यों के मुताबिक आगे एक सब्ता और बारिस नहीं हुई तो 20 पीजी तक उत्पादन गिने की आसंका है इससे किसानों को कड़िब 2,000 करोड रुपे तक का नुकसान हो सकता है आपको बता दे कि प्रदेस में क्रिसी विभाग द्वारा 36.56 लाख हेक्टेर में धान की खेती का लक्ष रखा था लेकिन अभी तक केवल 22 लाख हेक्टेर की रोपनी ही हो सकी है आज प्रदेस के इंजलों में भारी बारिस को लेकर यलो अलर्ट हुआ जारी एक बार फिर से प्रदेस में मौसम का मिजाज बदला बदला सा नजर आ रहा है सुस्त परा मौनसोन फिर से सक्री होता दिखाई दे रहा है बीते दो दुनों से पटना सहीद कई जगों पर बारिस होती देखी इन जलों में यलो अलर्ट जारी किया गया है आज प्रदेस में अधिक्तम तापमान 32-34 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है वहीं नियुंतम म्यूजियम में अस्थापना दिवस के अफसर पर हो रही है पूरे देश में कई प्रसिद कलाकारों दवारा बनाए गए आर्ट को इस गैलरी में लगाया जाएगा जिसमें रवी वर्मा जो समकालीन कला के नाय कलाकार हैं अमता सेज़गिल रविंद्रिनाथ टैगोर और जैमनी राय आदी सामिल हैं इन कलाओं के माध्यम से मुख्य रूप से सामाजिक मुद्धों पर विस्वस्तरिय समस्याओं को दरसाने की तयारी है एक लवे स्कूलों की देनिया स्थिती पर राज़त चांचद मनो जहां ने राज़सभा में उठाया सवाल बिहार में संचालत हो रहा एक लवे विद्यालों के स्थिती देनिया है अब इस मामले को राज़त चांचद मनो जहां ने राज़सभा में उठाया है इस दोरान उन्होंने चंता जताचवे कहा कि बिहार के एक लव्य मॉडल आवासे विद्याले आदिवासी बच्चों को सामान सुविधाएं देने के लिए शुरू किये गया थे इन विद्यालों में धाचगत सुविधा और सिक्षकों की कमी है इससे उन्हें शुरू करने का मिले इस उद्देश से एक लव्य मॉडल विद्याले शुरू किये गये थे लेकिन इन स्कूलों में मौलिक और आधार्वु सरत्ना की कमी है जो कथनी और कर्णी में अंदर दिखाता है फिजेंद्र यादव ने कहा राज़त की बातों पर ध्यान देने की जरूरत नहीं राजद इंदनों लगतार राज़्यों और किंदर सरकार पर हमलावर है अब इसे लेकर उर्जा मंत्री बिजेंदर प्रसाद यादव का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि राज़त बिना किसी जानकारी के सरकार पर अनरगर आरोप लगाती है। उनकी बातों को गंभीरता से लेने की जरूरत नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि हमें पूरी उमीद है कि आरक्षन पर सुप्रीम कोट में सुनवाई पूरी होने के बाद बिहार के हित में फैसला आएगा। हमारी सरकार बिहार में बढ़े आरक्षन कानून को नौवी अनुसूची में सामल कराने के लिए केंदर सरकार से बात चीत कर रही है। जल्दी इसके सुखत ववस्ता पर बात चीत की है। मेरी बेटी नेशनल खेलती है। उसने मुझे कहा कि जब हम टीम के सदसों के साथ ट्रेन में कहीं भी जाते हैं तो सबसे ज़्यादा बच्चों की सुरक्षा बात्रूम और हाइजिन किचन की जरूरत होती है। आगे उन्होंने कहा कि ट्रेन लेकिन उनके लिए करी सुवधाय नहीं है। आपके मुदाविक ट्रेनों में जनरल डिब्बे के संक्या बरहाना कितना फायदे मन्द होगा हमें कॉमेंट में लेकर जरूर बताएं। टीम को हार का सामना करना परा था। लेकिन इस वंडे सीरीज में स्री लंका की टीम बापसरी करने के परियास में रहेगी। आपको बदादे कि ये मुकाबला आज भारतिये समय के मुदाविक दो फैर धाई बजे देखने को मिलेगा। इसका प्रसारन आप सोनी स्पोर्ट नेटवर्क पर देख सकते हैं। साही के हाथ में चला गया। आज के दिन वर्स 1878 में भारत के राष्टे ध्वज तिरंगे की रचना करने वाले पिंगली वेंकईया का जन्म हुआ था। आज के दिन वर्स 1987 में विस्वनाथ आनंद ने विस्व जूनियर सतरंज चैंपियनसिप जीती थी। आज के दिन वर्स 2001 में पाकिस्तान ने भारत से चीनी आयात को मंजूरी दे थी। SBI reward पाने के लिए वाइडल हो रहा है ये मैसेज। कई लोगों को SBI के नाम पर एक मैसेज जा रहा है। इस मैसेज के तहत दावा किया जा रहा है कि SBI reward पाने के लिए AP के फाइल डाउनलोड और इंस्टॉल करे। लेकिन आपको बता दे कि SBI के तरब से ऐसा कोई लिंक या AP के फाइल नहीं भेजा गया है। दोगों को ये मैसेज SMS या WhatsApp के जरीए मिल नहीं है। लेकिन इस तरह के फाइलों को डाउनलोड करने से या लिंक पर क्लिक करने से बचे। पी आईबी फैक्ट जेकने भी लोगों को इस तरह के मैसेज को लेकर आगाह किया है। सेर बाजा ने चौथे कारोबारी सब्दा में रचा इतिहास। सेर बाजा ने इतिहास रचते विए सब्दा के चौथे कारोबारी दिन निफ्टी इस दोरान सेंसेक्स भी 126.21 आंक मजबूत होकर 88866.55 की रिकॉर्ड उचाई पर ठहरा जो सेंसेक्स और इफ्टी की रिकॉर्ड क्लोजिंग देही। इस दोरान एनसी के निफ्टी पहली बार 25,000 की पार खुली है। वही बी एसी सेंसेक्स ओल इंडिया टाइम हाइपर रहा इस दोरान सेंसेक्स सुदुवात कारोबार में 82,000 की लेवल को पार कर गया। गूगल अपने यूजर्स के लिए लेकर आ रहा AI-based editing tools अक्सर हम फोटोज अडिट करने के लिए ना जाने कई तरह के apps का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अप गूगल अपनी सभी यूजर्स के लिए फोटो एप में AI फीचर लेकर आ रही है जिसमें फोटो एडिटिंग फीचर भी देखने को मिलेंगे। गूगल फोटो यूजर्स के लिए AI-based editing टूल को रूल आउट कर दिया गया है। इस फीचर की मदद से यूजर, magic editor, magic eraser, photo, unblur, जैसे कई टूल्स का फायदा उठा सकते हैं। इन सभी टूल्स की मदद से आप अपनी फोटो को पहले से और भी बहतर बना सकेंगे। हम प्रती दिन आपसे पांच ऐसी जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बिपी ऐसी बिहार पुलिस दरोगा समयत ऐसे सी जैसे आने प्रदोगी परक्षवां में काम आएंगे। सवाल अतिहास बिहार स्पेशल विज्ञान का इंटरफेट्स और वगोल से रहेंगे पूछे के पात सवालों में अपने कितना सही उतर दिया है। यह हमें कॉमेंट में लेका जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है। बिहार में कौन सा परेटक अस्थान अक्सर विदेशी परेटकों द्वारा द्वारा किया जाता है। बिहार में गंगा कारे योजना का दूसरा चरण कब शुरू हुआ। ऑप्शनें फर्वर् dispers 1974 अप्शन्सी जोय चांवं अफ्शन थे और द्वार्च Bjनस We अलनिफेंटा की गूफाइं किस हिंदू रेता कंसरों पध समर्पित है। इसका सई तरह सिव बीते दिन हमारे दोरा पुछे के सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने पना जवाब हमें हमारे कॉमेंट सेक्षिन बॉक्स में ले कर दिया था दिनों के नाम है विने कुमार, मोतिलाल कुमार, इंतिसार, खान, पंकज कुमार, दास, संतोस कुमार, सुरेंद्र, पंडित, राजीव कुमार, भरत, प्रसाद, योगेस, भरत बाज, मिनिता भारती, सुमन कुमार, मिस्टा, वेद कुमार, सिंग रिंकी कुमारी इसके साथ ही वरतियात के सवाल की और आजका सवाल है आपके नुसार बिहार सरकार की कौन सी यूजना सबसे ज़्यादा लाब दायक है हमें कॉमेंट में लेका जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे बिहारी न्यूज और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहा हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब और आप Facebook से देख रहा हैं तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद